Hello guys, welcome to innovative classes. Friends, आज हम लोग jharkhand tet का सीडीपी का यानी कि child development and pedagogy का practice set solve करने वाले हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, जो भी कैंडिडेट पेपर वन या पेपर टू यानी कि वन टू फाइव या फिर सिक्स टू एट जो भी एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है, दोनों के लिए सीडीपी तो कॉमन है, इसलिए दोनों के लिए, दोनों पेपर वाले के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, पहला नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, ठीक है, कौन सा कथन सत्य है। ऑप्शन है लड़कियां अधिक बुद्धिमान होती है, या फिर लड़के अधिक बुद्धिमान होते हैं, या बुद्धि का लिंग के साथ कोई संबंध नहीं है, या सामान्यतः लड़के लड़कियों से अधिक बुद्धिमान होते हैं। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, बुद्धि का लिंग के साथ कोई संबंध नहीं है, ठीक है, इससे कोई मतलब नहीं है कि लड़का है या लड़की, बुद्धि किसी के भी पास हो सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि लड़का है तो ज़्यादा बुद्धिमान होगा, लड़की है तो कम बुद्धिमान होगी, ऐसा नहीं होता है। लड़के भी बुद्धिमान और कमज़ोर दोनों टाइप के होते हैं, लड़कियां भी बुद्धिमान और कमज़ोर दोनों टाइप की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू नंबर का, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा यानी कि जो एनसीएफ 2005 है के आधारभूत सिद्धांतों में निम्न में से कौन सा भाग सम्मिलित नहीं है, ठीक है। एनसीएफ 2005 में कौन सा सम्मिलित नहीं है। रटने को महत्व प्रदान न करना, ये तो बात सही बोल रहा है। देखिए रटने को, को महत्व नहीं देने बोल रहा है, तो ये तो सही बात बोल रहा है, रटना नहीं है। उसके बाद है अच्छी बाह्य परीक्षाओं का आयोजन करना, या फिर पुस्तकों से इतर ज्ञान प्राप्त करना, या ज्ञान को वास्तविक जीवन से जोड़ना। तो देखिए यहाँ पे कौन सा जो है नहीं है, तो यहाँ पे परीक्षा, परीक्षा का आयोजन ये जो है इम्पोर्टेंट नहीं है एनसीएफ के अनुसार, ठीक है। तो ये वाला जो है टू नंबर करेक्ट है। बाकी पुस्तकों से ज्ञान प्राप्त करना ये तो सही है, और ज्ञान को वास्तविक जीवन से, रियल लाइफ से जोड़ना ये भी सही बोल रहा है, तो यहाँ ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होगा, ठीक है। ये एनसीएफ 2005 नहीं बोलता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से ऑप्शन है विद्यालय में आने से पहले बच्चों को कोई पूर्ण ज्ञान नहीं होता है, या फिर बच्चे अपने ज्ञान का स्वयं सृजन करते हैं, ये बात तो सही बोल रहा है ना, बच्चे अपना ज्ञान का स्वयं सृजन करते हैं। फिर है अधिगम प्रक्रिया में बच्चों को कष्ट होता है, या बच्चे यथावत वही सीखते हैं जो उन्हें पढ़ाया जाता है। देखिए कहीं ना कहीं सारा बात सही है, लेकिन हम लोग को सबसे सही वाला, ठीक है, मनोविज्ञान की दृष्टि से देख के बताना है ना। मनोविज्ञान की दृष्टि से अगर देखें तो बच्चे स्वयं सीखते हैं, स्वयं ज्ञान का सृजन करते हैं, ये सबसे सही है, सबसे करेक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, डिसलेक्सिया का संबंध क्या है? देखिए बच्चों में बहुत तरह के लर्निंग डिसेबिलिटीज होती है, ठीक है, अधिगम अक्षमता होती है, तो उनमें से एक है डिसलेक्सिया। तो डिसलेक्सिया क्या होता है? ये पढ़ने में जो बच्चे ठीक से पढ़ नहीं पाते हैं उसके लिए उस बीमारी को बोला जाता है डिसलेक्सिया, ठीक है। और भी होता है जैसे कि डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया, डिसमोर्फिया, इस तरह का बहुत सारा होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर में, परामर्श का उद्देश्य क्या है? परामर्श का उद्देश्य यानी कि काउंसलिंग का उद्देश्य, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बच्चे की कमियों का कारण पता करना, या बच्चे को समझ समझना, या बच्चे को समायोजन में सहायता प्रदान करना, या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे देखिए ये सभी हो जाएगा, ठीक है, सभी का सभी परामर्श का उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर में, बच्चे में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग है। अगर नैतिकता लाना है बच्चे में तो सबसे अच्छा मार्ग क्या होगा? शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना, ये तो बहुत जरूरी है। टीचर जैसा व्यवहार करेगा बच्चे भी वैसे ही सीखेंगे, ठीक है। और ऑप्शन है कि उन्हें धार्मिक पुस्तक, देखिए धार्मिक पुस्तक ठीक है, लेकिन सबसे सर्वोत्तम बोल रहा है ना, देखिए ये चीज को ध्यान दीजिए, सबसे उत्तम वाला का बात कर रहा है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर वन है यही करेक्ट होगा, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होना चाहिए, कैसा होना चाहिए? शिक्षक स्टूडेंट और टीचर के बीच का रिलेशन कैसा होना चाहिए? विश्वास का, स्नेह का, सम्मान का, या ये सभी? तो देखिए ये सब होना चाहिए, सब होना जरूरी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है, डाल्टन शिक्षण विधि का विकास किसने किया? तो देखिए ऑप्शन है डब्ल्यू एच किलपेट्रिक या फिर फ्रोबेल या फिर मिस हेलेन पार्कहर्स्ट या फिर डाल्टन। तो इसका करेक्ट आंसर है option number three Miss Helen Parkhurst, ठीक है। नाइन नंबर का क्वेश्चन है, एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थियों के मध्य बढ़ावा देता है। एक अच्छा टीचर है तो बच्चों के बीच में क्या बढ़ाएगा? सहयोग की भावना को या प्रतियोगिता को? देखिए प्रतियोगिता ये सब तो होगा ही नहीं, कंपटीशन नहीं बढ़ाएगा, प्रतिद्वंदिता भी कहीं ना कहीं वही चीज़ है। तटस्थता यानी कि किसी बच्चे को एक तरफ कर देगा, मतलब अकेले उसको छोड़ देगा, इस टाइप का चीज़ तो नहीं करेगा, ठीक है। यहाँ पे सहयोग बढ़ाएगा, ये करेक्ट ऑप्शन है वन नंबर। टेन नंबर में है, आधुनिक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका है। शिक्षक की क्या भूमिका होती है आधुनिक शिक्षण अधिगम में, मतलब मॉडर्न टीचिंग लर्निंग में, ठीक है। तो देखिए बच्चों को गणित, विज्ञान और भाषा सिखाने की, या सीखने हेतु एक अच्छे सुलभकर्ता की, या बच्चों को मूल्य आधारित शिक्षा देने की, या फिर बच्चों को सभी कुछ पढ़ाने की। तो देखिए यहाँ पे जो सबसे करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर टू होगा, सीखने हेतु एक अच्छे सुलभकर्ता की, मतलब बच्चों को सीखने के लिए जो भी चीज की जरूरत है उसको सुलभ करेगा इसका मतलब आसान कर देगा या फिर वो सामान उपलब्ध कराएगा जिससे बच्चे सीख जाएं। और सिर्फ सामान ही नहीं, वो सारी परिस्थिति भी उत्पन्न करे जिससे बच्चे सीखें। नेक्स्ट है, एक अध्यापक की दृष्टि में कौन सा कथन सर्वोत्तम है? तो देखिए अध्यापक की दृष्टि में बोल रहा है, ऑप्शन है कुछ बच्चे सीख सकते हैं या प्रत्येक बच्चा सीख सकता है या अधिकतर बच्चे सीख सकते हैं या बहुत कम बच्चे सीख सकते हैं। तो देखिए टीचर के नज़र में ऐसा होना चाहिए कि जितने भी बच्चे हैं सब सीख सकते हैं, किसी में कोई कमी नहीं है। टीचर को ऐसा सोच रखना चाहिए। यानी ऑप्शन नंबर टू जो है वो करेक्ट है कि प्रत्येक बच्चा सीख सकता है, कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है जो नहीं सीख सकता। टीचर को ऐसा सोच के चलना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, बच्चा किस प्रकार सीखता है? बच्चा कैसे सीखेगा? परिचर्या द्वारा या पुस्तक के पढ़कर या प्रश्न पूछकर या कई प्रकार से? तो बच्चे तो कई प्रकार से सीखते हैं ना, तो ये ऑप्शन जो फोर है ये करेक्ट होगा। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, सीखने की प्रक्रिया में विद्यार्थी द्वारा की गई त्रुटियों के संबंध में आपकी दृष्टि में निम्न में से कौन सा कथन सर्वोत्तम है? त्रुटि यानी कि बच्चा अगर गलती किया है तो उसके संबंध में कौन सा कथन सबसे सही है? तो पहला ऑप्शन है त्रुटियां अधिगम प्रक्रिया का भाग है, बात तो सही है, गलती करने से ही ना सीखेगा बच्चा, तो गलती तो सीखने का ही एक भाग है, गलती करना सही है। यह ऑप्शन नंबर वन ही यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, मधु गणित में कमजोर है, एक अच्छे अध्यापक की दृष्टि से दृष्टि में उसके गणित में कमजोर होने का क्या कारण हो सकता है? तो उसके माता पिता अनपढ़ है, ये कारण हो सकता है, या प्रायः लड़कियां गणित में कमजोर होती है, ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। ये लैंगिक पूर्वाग्रह ये सब बात हम लोग को नहीं मानना है, ठीक है। उसे अध्ययन में रुचि नहीं है, पढ़ने में उसकी रुचि नहीं है, या फिर गणित शिक्षण की विधि त्रुटिपूर्ण है, ये करेक्ट होगा, ठीक है। इससे पहले वाला वीडियो में भी हम बताए थे कि बच्चे को कोई भी दोष नहीं देना है, ठीक है। अगर बच्चा मैथ में कमजोर है, इसका मतलब मैथ का टीचर या मैथ को जो पढ़ाया जा रहा है जिस तरीके से उसमें गलती है, इसीलिए बच्चा मैथ नहीं सीख पा रहा है। तो यहाँ पे गणित शिक्षण की विधि जो है वो त्रुटिपूर्ण है, ये करेक्ट होगा। ये चीज़ ध्यान देना है कि बच्चे को कभी भी हम लोग को कोई भी दोष नहीं देना है कि बच्चा कमजोर है। बच्चा कमजोर नहीं होता है, टीचर या फिर पढ़ाने वाला कमजोर है या फिर वो सही से पढ़ा नहीं रहा है, ये सही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, अब निम्न में सर्वोत्तम कथन कौन सा है? एक अच्छा अध्यापक मतलब एक अच्छा टीचर अगर है तो उसके बारे में पूछ रहा है कि सबसे अच्छा क्या है? सदैव प्रदर्शन के माध्यम से सिखाता है, हमेशा प्रदर्शन एग्जीबिशन करके सिखाएगा, या अध्यापन के लिए व्याख्यान विधि का प्रयोग करेगा, या फिर विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करेगा, या विद्यार्थियों को सदैव अनुशासन में रखता है। तो देखिए यहाँ पे सबसे करेक्ट जो है ऑप्शन नंबर थ्री है, वो बच्चों को हमेशा सीखने के लिए मोटिवेट करता रहेगा, यानी कि प्रेरित करता रहेगा। ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट होगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा यानी कि एनसीएफ 2005 के अनुसार गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? यानी मैथ पढ़ाने का उद्देश्य क्या है? बच्चों में गणित के प्रति रुचि पैदा करना या बच्चों को अंक गणित का ज्ञान देना या बच्चों में तार्किक चिंतन तथा समस्या समाधान योग्यता का विकास करना या बच्चों का संवेगात्मक विकास करना। तो देखिए यहाँ पे सबसे करेक्ट या सबसे सही जो लग रहा है वो ऑप्शन नंबर थ्री है, बच्चों में तार्किक चिंतन और समस्या समाधान का योग्यता का विकास करना, ठीक है, उसका माइंड का डेवलपमेंट करना मैथ पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, मानसिक रूप से स्वस्थ अध्यापक की विशेषता क्या है? कोई टीचर है वो मेंटली हेल्दी है, इसका हम लोग इसका क्या विशेषता है, क्या क्वालिटी होगा कि वो टीचर जो है मेंटली सही है? तो उसे अपने विषय का गहन ज्ञान है, या वह संवेदनात्मक रूप से संतुलित है, या वह अत्यधिक संवेदनशील है, या वह सख्त अनुशासन पसंद है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू, वह संवेदनात्मक रूप से संतुलित है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, शिक्षा की अति महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? बच्चे का सर्वांगीण विकास, या आजीविका कमाना, या पढ़ना एवं लिखना सिखाना, या बौद्धिक विकास। तो देखिए यहाँ पे सबसे करेक्ट आंसर जो ऑप्शन नंबर वन है, बच्चे का सर्वांगीण विकास, ये करेक्ट है, ठीक है। शिक्षा का मुख्य उद्देश्य यही है, महत्वपूर्ण उद्देश्य। अब क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, बच्चे की बुद्धि लब्धि नब्बे से एक सौ दस के मध्य है, वह है। अब देखिए बुद्धि लब्धि यानी कि आईक्यू, तो देखिए आईक्यू अगर नब्बे से एक सौ दस के बीच में आता है तो उसको सामान्य बुद्धि वाला बालक कहा जाएगा, ठीक है। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे अलग-अलग आईक्यू लेवल वाले बच्चे को क्या कहा जाता है, यहाँ पे लिखे हुए हैं हम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है फ्रेंड्स, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक मूल्यांकन शब्दावली का तात्पर्य है। तो व्यापक मूल्यांकन का अर्थ पूछ रहा है तो क्या होगा? ऑप्शन है सशैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन, या फिर सभी विषयों का मूल्यांकन, या शैक्षिक एवं सहशैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन, या फिर शैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर थ्री जो है ये करेक्ट है, शैक्षिक के साथ साथ सहशैक्षिक क्षेत्र। ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन है, शिवानी द्वारा पूछे गए एक प्रश्न का उत्तर शिक्षक तत्काल नहीं दे सकता है, शिक्षक की प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? ऑप्शन है शिक्षक द्वारा शिवानी को ध्यान बटा देना चाहिए, या फिर शिक्षक द्वारा शिवानी को चुप करा देना चाहिए, या शिक्षक को कहना चाहिए मैं नहीं जानता हूँ, या शिक्षक द्वारा इस प्रश्न का सही उत्तर बाद में समझ कर देना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए जो तीन है, शुरू के तीन, ये सब गलत है, ठीक है। ध्यान बटाना तो नहीं चाहिए क्योंकि बच्चा जान नहीं पाएगा, उसको चुप भी कराना नहीं चाहिए, नहीं तो बच्चा फिर बाद में और क्वेश्चन ही नहीं पूछेगा।
और ये भी नहीं कहना चाहिए कि मैं नहीं जानता हूँ, क्योंकि अगर ऐसा बोल देंगे तो उसको लगेगा कि टीचर को कुछ आता ही नहीं है। सबसे अच्छा रहेगा कि उसको बाद में उसका आंसर बताया जाए समझ के, ठीक है। अगर टीचर को नहीं आ रहा है तो बाद में समझ के उसको बता दे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, बच्चे की जिज्ञासा शांत करनी चाहिए। अगर बच्चा कोई चीज़ जानने का इच्छा है, उसमें क्यूरियोसिटी है, तो उसको शांत कैसे करेंगे? जब विद्यार्थी फुर्सत में हो तब, या जब शिक्षक फुर्सत में हो तब, या कुछ समय के पश्चात, या तत्काल जब विद्यार्थी द्वारा जिज्ञासा की गई है। तो देखिए, जब बच्चा पूछेगा क्वेश्चन उसी समय तुरंत बताना सबसे ज़्यादा सही रहेगा, यानी ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट है। ट्वेंटी थ्री नंबर में है, आप अनपढ़ माता पिता के बच्चे को अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं, तो ऑप्शन है आप बच्चे को अंग्रेजी में बोलने के लिए बाध्य करेंगे, या आप बच्चे से अंग्रेजी में बातें करेंगे, या आप बच्चे को मातृभाषा में बोलने से रोकेंगे, या आप उसे मातृभाषा की सहायता से अंग्रेजी सिखाने का प्रयास करेंगे। तो देखिए सबसे सही कौन सा रहेगा? ऑप्शन नंबर फोर, उसको जो भाषा आ रहा है उसके हेल्प से उसको इंग्लिश सिखाने का कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, पुरस्कार एवं दंड है। ये मोटिवेशन से पूछ रहा है, मोटिवेशन कैसा है? तो मोटिवेशन दो टाइप का होता है, एक आंतरिक और एक बाह्य, इंटरनल और एक्सटर्नल होता है, ठीक है। तो पुरस्कार एवं दंड जो है ये दोनों एक्सटर्नल है, लेकिन यहाँ पे वैसा तो दिया नहीं है। तो यहाँ ऑप्शन के अनुसार यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो थ्री है कृत्रिम प्रेरक, ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, देखिए बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है? ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, बात सही है, हर बच्चा खास है। सेकंड ऑप्शन है सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, नहीं, कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं, ये भी नहीं, और कुछ बच्चे एक जैसे होते हैं। तो देखिए सबसे करेक्ट आंसर कौन सा है? ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। अब ट्वेंटी सिक्स नंबर में है बच्चों का मूल्यांकन होना चाहिए। बच्चों का मूल्यांकन क्यों होना चाहिए या कैसा होना चाहिए? सतत एवं व्यापक मूल्यांकन द्वारा, या फिर बोर्ड परीक्षा द्वारा, या गृह परीक्षा द्वारा, या लिखित एवं मौखिक परीक्षा द्वारा। तो देखिए यहाँ पे करेक्ट तो ऑप्शन नंबर वन ही हो जाएगा, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन करना चाहिए उसका, बच्चे का, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं। इसमें पूछ रहा है कि बच्चे के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम के लिए लागू है। एज पूछ रहा है कि कितने से कितने एज के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, फ्री एजुकेशन, तो कितने से कितने वर्ष के लिए होना चाहिए? तो छः से चौदह वर्ष के लिए होना चाहिए। नेक्स्ट है शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए किस चीज़ का? बाल मनोविज्ञान का, या अध्यापन विषय का, या शिक्षा संहिता का, या अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। तो देखिए इसमें ऑप्शन नंबर फोर में दोनों दिया है कि अध्यापन विषय का, यानी विषय का तो ज्ञान होना ही चाहिए उसको अपना सब्जेक्ट का, साथ में बाल मनोविज्ञान का भी ज्ञान होना चाहिए। यहाँ ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, एक बच्चा कक्षा में प्रायः प्रश्न पूछता है, उचित रूप से इसका अर्थ है, मतलब बच्चा हमेशा क्वेश्चन पूछता है, इसका मतलब क्या है? वह अधिक जिज्ञासु है या वह शरारती है, वह असामान्य है या फिर वह प्रतिभाशाली है। तो यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर वन, वह अधिक जिज्ञासु है, यानी वो चीज़ों को ज़्यादा जानना चाहता है, इसीलिए वो बार-बार क्वेश्चन पूछता है। लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक बच्चा प्रायः अपने सहपाठियों के साथ झगड़ता है, आप क्या करेंगे बताइए? आप बच्चे को विद्यालय से निकाल देंगे अगर वो झगड़ा करता है अपने दोस्तों के साथ, तो क्या उसको स्कूल से निकाल देंगे, या आप बच्चे को सजा देंगे, या आप कारण पता लगाने का प्रयास करेंगे तथा उसे परामर्श देंगे, या आप उसके माता-पिता से शिकायत करेंगे? तो सबसे करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर थ्री, पहले कारण का पता लगाएंगे कि क्यों झगड़ा कर रहा है और उसको परामर्श देंगे कि क्या करना चाहिए क्या नहीं। तो ये सीडीपी का तीस प्रश्न हो गया फ्रेंड्स। उम्मीद है आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो इसी तरह और भी इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।